Hello and welcome to fun learning. हमने एथलेटिक्स के अंदर ऑलरेडी ट्रैक इवेंट कर लिए हैं। अब हम फील्ड इवेंट के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें सबसे पहले हम long jump के बारे में पढ़ेंगे। अब long jump की सबसे पहले हम मेजरमेंट देख लेते हैं। इसके जो देखिए इस तरह से इसमें रनवे होता है और इसमें लैंडिंग एरिया रहता है इस तरह से। और ये जो लैंडिंग एरिया रहता है ये 50 सेंटीमीटर तक खोदा होना चाहिए और इसमें रेत भरी होनी चाहिए, ठीक है। इसमें क्या होनी चाहिए, सॉफ्ट रेत का ये बना होता है लैंडिंग पिट। और इसकी जो लेंथ होती है वो कितनी होती है, वो 9 मीटर लंबा होता है लैंडिंग पिट। और इसकी जो विड्थ होती है, इसकी चौड़ाई कितनी होती है, ये 2.75 मीटर से लेकर 3 मीटर के बीच में होनी चाहिए, यानी कि मिनिमम ये 2.75 मीटर होनी चाहिए और मैक्सिमम 3 मीटर इसकी विड्थ रहनी चाहिए। और इसमें जंप लेने के लिए टेक ऑफ लाइन होती है, यहाँ इसके पीछे से खिलाड़ी जंप करेगा। और टेक ऑफ लाइन से लैंडिंग एरिया के बीच का डिस्टेंस होता है 1 से 3 मीटर के बीच में, ठीक है। इतनी दूरी पर ये टेक ऑफ लाइन लगाई होनी चाहिए। और इसमें ये जो रनवे रहता है, रनवे में इसकी जो लाइनें देखिए वाइट कलर में मार्क होनी चाहिए और 5 सेंटीमीटर 50 एम एम यानी कि 5 सेंटीमीटर चौड़ी ये रनवे की लाइनें लगी रहनी चाहिए, ठीक है। यहाँ रनवे से खिलाड़ी दौड़ कर आएगा। और इसकी जो लेंथ होती है कितनी होनी चाहिए, ये 40 से 45 मीटर लंबा रनवे होता है। और इसकी जो विड्थ रहती है वो होती है 1.22 मीटर। इसके अलावा यहाँ पर जो टेक ऑफ लाइन के पास टेक off board लगाया जाता है, और ये जो टेक off board होता है लकड़ी का बना होना चाहिए और सुटेबल रिजिड मटेरियल का बना होना चाहिए। ये इस तरह का होना चाहिए कि एथलीट की जो शूज़ की स्पाइक्स है इस पे ग्रिप होनी चाहिए, ना कि फिसलनी नहीं चाहिए। और ये वाइट कलर का होता है। इसकी थिकनेस या मोटाई कितनी होती है, 0.10 मीटर या इसको 10 सेंटीमीटर बोल सकते हैं। इसकी विड्थ है 20 सेंटीमीटर और इसकी लेंथ 1.22 मीटर। अब इस टेक off board के पास आगे की तरफ को indicator board भी लगाया जाता है, यहाँ टेक off board के आगे, और इसमें Plasticine लगाया जाता है। और ये Plasticine क्या होता है, जैसे आपको पता है ये बच्चों के मॉडल वगैरह में यूज़ होता है और ये long jump कंपटीशन के अंदर भी यूज़ होता है ऑफिशियल को हेल्प करने के लिए कि यहाँ पर जंप जो हुआ है वो लीगल जंप है या फॉल जंप है, इस चीज़ में ये हेल्प करता है Plasticine. क्योंकि एथलीट का पाँव अगर इस टेक off board के आगे चला जाता है, उस Plasticine के ऊपर पड़ जाता है तो इसमें पता लग जाता है। और ये जो indicator board होता है ये कठोर होता है, लकड़ी का बना होना चाहिए या फिर कोई दूसरा सुटेबल मटेरियल का ये बना होना चाहिए।
और इसकी लेंथ भी 1.22 मीटर होती है और इसकी विड्थ 10 सेंटीमीटर और इसकी हाइट 7 mm होती है, ठीक है। और ये indicator board 90 डिग्री के एंगल पर ये लगा होना चाहिए। जो पहले थे रूल उनमें था 45 डिग्री एंगल पे ये indicator board लगाया जाता था, Plasticine बोर्ड लगाया जाता था, लेकिन अभी जो है वो रूल चेंज हो गए हैं। अब इसको 90 डिग्री के एंगल पर लगाया जाएगा। अभी अभी 2021 में, नवंबर 2021 में ये रूल लागू हो जाएँगे कि कई बार फॉल का पता नहीं चलता था, इसीलिए अब इसको 90 डिग्री कर दिया गया है। इसके बाद हम इसकी कुछ टेक्निक्स देख लेते हैं long jump में किस तरह से जंप किया जाता है, क्या इसकी फंडामेंटल स्किल होती है। जंप करने के लिए सबसे पहले अगर तो आप नए खिलाड़ी हैं तो आपको अपना स्ट्रॉन्ग फुट चेक करना होगा। तो स्ट्रॉन्ग फुट चेक करने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको कुछ दूरी तक एक टांग से उछलकर जंप करते हुए जाना होगा, जिसको बोलते हैं लंगड़ी टांग से कूदना। जैसा कि मान लीजिए आप लंगड़ी टांग कूदते हुए राइट फुट से यहाँ तक जाते हैं और लेफ्ट पाँव से आप यहाँ तक जाते हैं, तो इसका मतलब है कि लेफ्ट फुट आपका स्ट्रॉन्ग फुट है। और उसी तरह अगर कोई राइट फुट से ज़्यादा दूर तक जाता है और लेफ्ट फुट से कम डिस्टेंस तक जाता है तो राइट फुट उसका जो है वो स्ट्रॉन्ग फुट है। अब आपको स्ट्रॉन्ग फुट पता चल गया आपका, तो आपने चेक मार्क लगाने हैं सबसे पहले तो रनवे पे। और ये चेक मार्क क्यों लगाए जाते हैं, वो इसलिए लगाए जाते हैं ताकि हम दौड़ते हुए अपने कदमों को एडजस्ट कर पाएँ और टेक ऑफ के टाइम पर हमारा स्ट्रॉन्ग फुट यहाँ टेक ऑफ पर आए, हम एक अच्छा जंप कर सकें। तो इसलिए आप क्या करोगे, यहाँ take off board से 12 से 16 कदमों की दूरी पर चेक मार्क लगा दोगे। चेक मार्क आप अपने हिसाब से लगा सकते हैं, अपने कदमों के हिसाब से आगे या पीछे लगा सकते हैं, कैसे भी आप खुद से देखें दौड़ के जो take off board पर आपका जो स्ट्रॉन्ग फुट है वो आना चाहिए। तो ये सब चेक मार्क वगैरह लगाने के बाद अब सबसे पहले अप्रोच रन आता है। अप्रोच रन यानी कि आप यहाँ से अब रनवे पे भागते हुए जाओगे, उसको अप्रोच रन बोलते हैं। और वो कितना अच्छा आप दौड़ते हो, कितना कंट्रोलिंग स्पीड में दौड़ते हो, उस पर डिपेंड करता है कि आपका जो जंप है वो कितना अच्छा रहेगा। ठीक है, तो जो अप्रोच रन है वो इस तरह का होना चाहिए, एक अच्छी स्पीड में भी होना चाहिए, अपनी मैक्सिमम स्पीड भी होनी चाहिए, लेकिन वो स्पीड कंट्रोलिंग होनी चाहिए, कंसिस्टेंस होनी चाहिए, इस तरह की होनी चाहिए कि आप उस स्पीड को कंट्रोल कर सको जब आप यहाँ पर जंप ले रहे हो। तो इस तरह से अप्रोच रन ले लिया और अप्रोच रन के बाद है टेक ऑफ। टेक ऑफ का अच्छा होना long jump के अंदर काफ़ी इम्पोर्टेंट है, काफ़ी ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप एक अच्छा टेक ऑफ करते हो, अच्छा जंप यहाँ पर करते हो, तो आप लंबी दूरी तक यहाँ पर जंप करने में सफल हो जाते हो। और टेक ऑफ के टाइम पर, ठीक है, यहाँ इस बोर्ड से आप जंप करोगे, कोशिश करें खिलाड़ी बोर्ड के मिडल से जंप करें, अपनी पूरी ताकत से, अपने पूरे संतुलन और बैलेंस बनाकर जंप करें।
और इसमें एक चीज़ का ध्यान रखें, टेक ऑफ लेते टाइम खिलाड़ी जो है वो जंप take off board पे से कर सकता है, लेकिन टेक ऑफ लाइन को ज़रा भी टच नहीं कर सकता है। और अगर टेक ऑफ लाइन को खिलाड़ी टच करता है, ठीक है, इस बोर्ड के आगे पाँव उसका जाता है, तब वो फॉल होगा, ठीक है, वो जंप फॉल जंप होगा। फिर इस तरह से जंप करने के बाद हवा में इसकी पोजीशन किस तरह की रहेगी, पोजीशन इन द एयर या फ्लाइट। इस तरह से आप यहाँ पर देख सकते हैं जंप करने के बाद हवा में उनकी पोजीशन किस तरह की रहेगी। इसमें किस तरीके से हम अपनी जंप को और लंबा खींच सकते हैं, ये चीज़ें इसमें आती हैं, इसको हम आगे पढ़ेंगे। फिर उसके बाद है लैंडिंग। लैंडिंग के अंदर देखिए खिलाड़ी अपनी एड़ियों के सहारे भी वो पिट पर गिर सकता है या अपनी हिप के सहारे गिर सकता है। उसकी कोशिश रहनी चाहिए कि वो आगे की तरफ को शरीर को गिराने की वो कोशिश करे। आगे हम इसमें देखते हैं कि इसकी पोजीशन जो एयर में रहती है वो कितने तरीकों से रहती है या इसके स्टाइल कितने होते हैं जंप के, वो यहाँ पर हम देखते हैं। सबसे पहले है Sail Style. इसमें देखिए सिंपली खिलाड़ी यहाँ से इस तरह से जंप करेगा और इसके जो हाथ हैं वो इस तरह से पीछे की तरफ को रहेंगे और वो अपने शरीर को आगे की तरफ को इस तरह से धकेलने की कोशिश करेगा। उसके बाद है Hanging Style. Hanging Style नाम से ही जैसा कि पता चल रहा है, इसमें एक इस तरह की पोजीशन बनती है हवा में कि ऐसा लगता है जैसे आप लटक से रहे हो, ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से। और तीसरा जो स्टाइल है वो है Hitch Kick Style या फिर साइकिलिंग स्टाइल भी इसको बोलते हैं। इसमें देखिए जंप करने के बाद खिलाड़ी इस तरह की मूवमेंट करता है जैसे कि कोई साइकिल चला रहा हो। इस तरह की मूवमेंट करते हुए शरीर को जितना हो सके आगे की तरफ को वो धकेलने की कोशिश करता है और फिर इस तरह से लैंडिंग हो जाती है। और ये तीन तरीके होते हैं long jump के। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं कि फॉल जंप कब होता है। एक सही जंप के लिए एक एथलीट को इस टेक ऑफ लाइन को टच नहीं करना होता है, उसको इस टेक ऑफ लाइन के पीछे से जंप करना होता है। वो take off board पे पाँव रख के जंप कर सकता है, उसके पीछे से भी जंप कर सकता है, उसमें कोई भी फॉल नहीं होगा। लेकिन अगर एथलीट इस टेक ऑफ लाइन को टच करता है, उसके आगे Plasticine बोर्ड को या ग्राउंड को टच करता है, तब वो फॉल माना जाएगा। और एथलीट इस take off board के बाहर से भी जंप नहीं कर सकता, वो भी एक फॉल जंप होगा। लेकिन हाँ, अगर खिलाड़ी दौड़ते हुए रनवे के बाहर उसका पाँव पड़ जाता है या इस लाइन पे पाँव पड़ जाता है तो वो फॉल नहीं होगा। लेकिन यहाँ टेक ऑफ इस रनवे से बाहर लेता है, take off board के बाहर लेता है, तब वो फॉल माना जाएगा।
और खिलाड़ी इस टेक ऑफ़ लाइन को ज़रा भी टच नहीं कर सकता, थोड़ा सा भी ये टच नहीं कर सकता। और अभी जो रूल में थोड़ा सा बदलाव हुआ है, अब इन्होंने थोड़ा क्लियर कर दिया गया है। अब ये बोलते हैं कि टेक ऑफ़ के टाइम पर अगर कोई एथलीट टेक ऑफ़ लाइन के वर्टिकल प्लेन को भी ब्रेक करता है, तब भी वो फॉल होगा। अब इसका क्या मतलब हुआ? वर्टिकल प्लेन से मतलब ये होता है, अगर कोई प्लेयर इस टेक ऑफ़ लाइन को बिना टच किए भी इसके ऊपर से अगर वो पाँव रखता है, तब भी वो फॉल जंप माना जाएगा। क्योंकि कई बार क्या होता है, खिलाड़ी इस take off board के यहाँ आगे से जंप करता है और तो उसकी जो टो है या उसका पंजा है वो टेक ऑफ़ लाइन के ऊपर से रहता है, लेकिन उसको टच नहीं करता है और ना ही Plasticine बोर्ड को वो टच करता है। तो इस केस में यहाँ फॉल को पता लगाना थोड़ा मुश्किल रहता है। तो इसलिए यहाँ पर ये रूल में क्लियर कर दिया गया है कि अगर वर्टिकल प्लेन पर भी अगर पाँव रहता है तब भी वो फॉल जंप माना जाएगा। और इसके अलावा अगर वो यहाँ आगे से जंप करता है या Plasticine बोर्ड पे से भी जंप करता है तब भी वो फॉल होगा, यानी कि इस लाइन के बाहर वो अगर जंप करता है तब वो फॉल जंप ही माना जाएगा। ये तो था टेक ऑफ़ के टाइम पर। अब अगर खिलाड़ी लैंडिंग से पहले अगर रनवे को टच करता है या फिर वो अगर ग्राउंड के बाहर टच करता है, ठीक है, या लैंडिंग एरिया से बाहर टच करता है, तब भी वो जंप फॉल जंप माना जाएगा। फिर देखिए, अगर खिलाड़ी इस तरह से यहाँ लैंडिंग पिट पर गिरता है कि अगर उसके देखिए बॉडी का जो सबसे नज़दीकी भाग है वहाँ से ही मेजरमेंट होती है। इसमें मेजरमेंट कैसे होती है, जो भी खिलाड़ी का जो सबसे नज़दीकी भाग होता है टेक ऑफ पॉइंट से वहाँ से मेजरमेंट ली जाती है। तो इसकी बॉडी का जो सबसे नियरेस्ट भाग है उसका हाथ देखिए यहाँ पर है और ये जो है वो इस लैंडिंग पिट से बाहर है, तो ये एक वैलिड जंप नहीं माना जाएगा, इसको मेजर नहीं किया जाएगा। लेकिन अगर ये खिलाड़ी इस तरह से लैंड करता तब ये एक वैलिड जंप माना जाएगा, क्योंकि इसकी बॉडी का जो सबसे नज़दीकी भाग है टेक ऑफ पॉइंट से वो इस पिट के अंदर है, तो इसको एक वैलिड जंप माना जाएगा और इसको मेजर किया जाएगा। अब आगे हम इसके कुछ और रूल देख लेते हैं। इसमें देखिए, सबसे पहले अगर कॉम्पिटिटर चाहे तो वो प्रैक्टिस ट्रायल ले सकता है कंपटीशन शुरू होने से पहले, लेकिन एक बार अगर कंपटीशन शुरू हो जाते हैं तब वो यहाँ पर टेक ऑफ एरिया को यूज़ नहीं कर सकता या लैंडिंग एरिया को यूज़ नहीं कर सकता, यानी कोई भी प्रैक्टिस ट्रायल नहीं कर सकता है। long jump के अंदर कितने ट्रायल दिए जाएँगे हर एक खिलाड़ी को, वो डिपेंड करता है कि कितने पार्टिसिपेंट है, कितने कॉम्पिटिटर्स होते हैं। अगर खिलाड़ी आठ से कम होते हैं तो छः ट्रायल दिए जाएँगे हर एक खिलाड़ी को, लेकिन अगर खिलाड़ी यहाँ आठ से ज़्यादा होते हैं तब हर एक खिलाड़ी को तीन तीन ट्रायल दिए जाएँगे। फिर उसके बाद फिर आठ जो बेस्ट खिलाड़ी निकाले जाएँगे उनमें से फिर उनको आगे फिर तीन तीन ट्रायल और दिए जाएँगे। फिर नेक्स्ट है, हर एक परफॉर्मर को अपना जंप कंप्लीट करने के लिए एक मिनट का टाइम दिया जाता है।
फिर नेक्स्ट है, देखिए हमने जैसा अभी पहले पढ़ा कि चेक मार्क खिलाड़ी लगा सकता है रनवे में अपना टेक ऑफ लेने के लिए, लेकिन वो चेक मार्क के लिए कोई भी, जैसे कोई भी इस तरह का चीज़ यूज़ नहीं कर सकता, जैसे चौक हो गया या कोई भी ऐसी चीज़ जो मिटाई नहीं जा सकती, वो एडहेसिव टेप यूज़ कर सकता है जो कि ऑर्गेनाइजिंग कमेटी के द्वारा प्लेयर को प्रोवाइड करा दिए जाते हैं, उनको ही यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं चेक मार्क के लिए। और फिर जंप करने के बाद इसकी मेजरमेंट कैसे ली जाती है, अब यहाँ पर देखिए इस खिलाड़ी का सबसे नज़दीकी भाग कौन सा है टेक ऑफ पॉइंट से, ये वाला देखिए, यहाँ से ये वाला पॉइंट सबसे नज़दीकी है भाग है, तो यहाँ से इसकी मेजरमेंट ली जाएगी। इसीलिए खिलाड़ियों को देखिए कोशिश करनी चाहिए उनके जो हाथ होते हैं वो आगे की तरफ को रहें, क्योंकि चाहे वो यहाँ पर जंप करके आए हुए हैं और पहला उनका बॉडी का भाग भले ही वो यहाँ पर उनकी पाँव पहले पड़ी हो, लेकिन मेजरमेंट कहाँ से ली जाएगी, जो शरीर का सबसे नज़दीकी भाग है। इसीलिए कोशिश करें जंप करने के बाद वो आगे की तरफ को अपनी बॉडी को धकेलें। और जंप के बाद खिलाड़ी फिर आगे से इस तरह से निकल जाएगा बाहर पीट के। और जो मेजरमेंट है वो यहाँ पर परपेंडिकुलर होनी चाहिए टेक ऑफ पॉइंट से। अब जैसे कि इस खिलाड़ी की अगर मेजरमेंट लेनी है यहाँ से, तो यहाँ से इस तरीके से तिरछा नहीं ले सकते, या यहाँ कहीं पर अगर जंप हुआ है तो ऐसे तिरछे नहीं ले सकते इस तरीके से। ये बिल्कुल कैसा सीधा लिया जाएगा। अगर ये इसके बाहर भी जाता है तो ये टेक ऑफ लाइन की सीध में आगे इस तरीके से यहाँ से इसकी मेजरमेंट होगी, ठीक है, इस तरह से यहाँ से मेजरमेंट होगी, सीधा यहाँ इस तरह से मेजरमेंट ली जाती है, इसको तिरछा नहीं लिया जाता है। एक और चीज़ इसमें देखिए, जो इसकी मेजरमेंट है वो इस तरफ को रहनी चाहिए, यानी कि इसका जो ज़ीरो वाला पॉइंट है मेजरिंग टेप का वो इस ब्रेक पॉइंट की तरफ को रहना चाहिए, इस तरफ को इसकी मेजरमेंट लेनी चाहिए यहाँ टेक ऑफ लाइन के पास में, क्योंकि जो चीफ officials होते हैं वो यहीं पर रहते हैं ज़्यादातर ऑफिशियल, तो यहाँ पर गलती की कोई संभावना ना रहे, कोई भी गड़बड़ ना हो, तो यहाँ पर मेजरिंग ली जाएगी। फिर नेक्स्ट है देखिए long jump के अंदर जो ज़्यादा दूर जंप करेगा बिना कोई फॉल किए वो विनर हो जाता है, लेकिन अगर दो खिलाड़ियों के बीच टाई हो जाता है तो उन्हें दूसरा चांस दिया जाता है। उस दूसरे चांस में देखा जाएगा कि कौन से खिलाड़ी ने बेटर परफॉर्मेंस की है। तो अगर उसके बाद भी दोनों खिलाड़ी अगर फिर से इक्वल हो जाते हैं तब फिर से उन्हें एक और चांस दिया जाएगा। फिर इस तरह से तब तक उन्हें चांस दिया जाएगा जब तक कि एक खिलाड़ी दूसरे खिलाड़ी से अच्छी परफॉर्मेंस ना करे। फिर है खिलाड़ी ऑफिशियल की परमिशन के बिना उस फील्ड एरिया को नहीं छोड़ सकता जहां पर ये कंपटीशन हो रहे हैं। और इस केस में अगर तो ऑफिशियल चाहे या अगर पॉसिबल है तो वार्निंग देकर उसे छोड़ सकता है, और अगर ऑफिशियल ना चाहे तो यह बात सीरियस अगर हो जाती है तो एथलीट को डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा।
फिर नेक्स्ट इसमें ऑफिशियल, इसमें एक चीफ जज होता है जो पूरे इवेंट को जज करता है, पूरे इवेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी इस पे होती है। बाकी उसमें और भी जजेस होते हैं जो बड़े कंपटीशन होते हैं, इंटरनेशनल लेवल के कॉम्पिटिशन्स होते हैं, इसमें बहुत सारे जजेस होते हैं। इसमें देखिए एक जज तो रहता है टेक ऑफ लाइन के पास में और वो ये चेक करेगा कि जो जंप है वो ठीक ढंग से लिया गया है कि नहीं लिया है, टेक ऑफ के पास में कोई फॉल तो नहीं हुआ, और यहाँ पर वो मेजरमेंट भी लेगा। और इसके पास दो फ्लैग रहने चाहिए, एक इसमें वाइट फ्लैग रहना चाहिए जो ये इंडिकेट करेगा कि जंप जो है वो वैलिड होता है, और रेड फ्लैग रहेगा जो कि यहाँ फॉल जंप को इंडिकेट करेगा। और दूसरा जज लैंडिंग पॉइंट पर रहेगा जो कि देखेगा कि यहाँ पर जो जंप हुआ है नियरेस्ट पॉइंट कहाँ पर आता है खिलाड़ी का, ठीक है। और ये ऑफिशियल टेप को भी पकड़ेगा यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट पे, क्योंकि हमने कहा था लैंडिंग पॉइंट पे जो है वो टेप का ज़ीरो वाला हिस्सा रहता है। फिर इसमें एक स्कोरर रहेगा, ठीक है, जो कि सारे स्कोर को रिकॉर्ड करेगा, रिजल्ट शीट बनाएगा और ये एथलीट को बुलाएगा भी, ठीक है, कॉल भी करेगा, अनाउंसर का काम भी ये करेगा और एक इसको असिस्ट करने के लिए रहेगा। और एक जज के पास यहाँ स्कोर बोर्ड का चार्ज रहेगा, स्कोर बोर्ड यहाँ पर देखेगा। और एक इसमें विंड गेज ऑफिशियल रहते हैं। अब जो बड़े कंपटीशन होते हैं इसमें विंड गेज लगे रहते हैं, कहाँ पर ये take off board से 20 मीटर की दूरी पर ये लगाए जाते हैं। जिस समय पर खिलाड़ी जंप के लिए दौड़ना शुरू करता है उस समय पर विंड गेज की मदद से यहाँ पर विंड को मेजर किया जाता है और इसके लिए एक जज रहता है। इसमें विंड की वेलोसिटी को पाँच सेकंड के लिए मेजर किया जाता है। एक या एक से ज़्यादा जज और असिस्टेंट रहते हैं जो कि यहाँ लैंडिंग को लेवलिंग करने के लिए रहते हैं। अब लैंडिंग पिट में क्या रेत भरी रहती है, अब हर एक जंप के बाद उसको लेवल करना ज़रूरी रहता है। फिर उसके बाद जैसा हमने पढ़ा था इसमें Plasticine भी लगाया जाता है और उसको हर रिप्लेस भी किया जाता है, जिसके लिए एक जज और असिस्टेंट रहते हैं। और एक जज रहता है जो कि यहाँ एथलीट को क्लॉक इंडिकेट करता है कि उन्हें बताता है कितना टाइम रह गया, क्योंकि उनके पास एक लिमिटेड टाइम रहता है ट्रायल को पूरा करने के लिए। एक जज रहता है एथलीट को कंट्रोल करने के लिए। इस तरह से एक बड़े कंपटीशन के लिए इतने सारे ऑफिशियल होते हैं long jump के अंदर। लेकिन अगर हम छोटे लेवल पे या फिर लोकल कॉम्पिटिशन्स में देखें तो इसमें सिंपली एक चीफ जज रहता है और पांच दूसरे जजेस रहते हैं, जिसमें दो जजेस रहेंगे जो कि मेजरमेंट के लिए रहेंगे और एक इसमें स्कोरर रहेगा, एक अनाउंसर रहेगा और एक जज रहेगा जो कि फ्लैग दिखाएगा। ये था वीडियो। मैंने आपको इस वीडियो में long jump से रिलेटेड सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें बताने की कोशिश की है। और फिर भी आपको कोई डाउट होता है, आपकी कोई क्वेरीज होती हैं तो आप मुझसे सोशल मीडिया पर इन आईडीज़ के द्वारा जुड़ सकते हैं। इन सब का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल के साथ जुड़े रहें। चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली सारी नई वीडियो की अपडेट आप तक पहुंचती रहे।